अठारह वर्षीय युवती का अदम्य मनोबल। जो लोग नारी को अबला कहते हैं, वे शायद चार शताब्दी पूर्व के युग की बात करते हैं, जब मुस्लिम आक्रांताओं के अमानुषिक कृत्यों के भय से घर की चार दीवारी में कैद करके उसे अबला बना दिया गया था। अवसर मिले तो नारी साहस और निर्भीकता में पुरुष से कभी पीछे नहीं। आइए एक ऐसी ही घटना का अवलोकन करें। विवरण बिहार शरीफ का है। 6 जून की रात को शकुंतला नामक एक 18 वर्षीय युवती के घर में डाकू घुसे। सामान्य मनुष्यों की का मनोबल तो इतना गिरा होता है कि चोर या डाकू का नाम सुनते ही या घर में उनके होने की संभावना होते ही वे अपना संतुलन खो बैठते हैं और विशेषतः सामान्य स्तर की नारियों के लिए चिल्लाना, रोना, चीखना ही एकमात्र अवलंब रह जाता है। किंतु शकुंतला का मनोबल तथा निर्भीकता असाधारण स्तर की थी। जब डाकू माल लेकर भाग रहे थे तो सब यों ही हतप्रभ से खड़े देख रहे। पर शकुंतला ने विचार किया कि अनीति को यों चुपचाप खड़े देखते रहना या होने देना भी अपने आप में एक अनैतिकता है। सारा गिरोह ही भाग रहा था। शकुंतला ने गिरोह के सरदार के पीछे भागना प्रारंभ किया। इस बीच उसने कई बार चेतावनी दी कि वह उसका पीछा ना करे, पर वह तो इस समय जैसे साक्षात दुर्गा बनी हुई थी। डाकुओं के सरदार कुख्यात व्यक्ति छोटका खलीफा ने तब शकुंतला की ओर एक हथगोला फेंका। सौभाग्य से उसका निशाना चूक गया, किंतु आगे फेंका जा सकता था या फिर किसी अन्य शस्त्र का भी प्रहार किया जा सकता था। पर इस समय शकुंतला सोच रही थी कि भले ही प्राण क्यों न चले जाएं, इस दुष्ट को आज सबक सिखाना ही है। दौड़ में वह सफल हुई और निकट जाकर उसने डाकू का पैर पकड़ लिया। खलीफा ने लाख प्रयत्न किया, किंतु शकुंतला के हाथों का वह बंधन नागपाश जैसा हो रहा था, जो छुड़ाए न छूटता था। खलीफा पहले ही काफी घायल था। शकुंतला दौड़ में पीछा करते समय उसके पत्थर मार रही थी। निरंतर की मार, भागने की थकान, पकड़े जाने का भय तथा चोर का छोटा दिल, सबने मिलकर खलीफा को जैसे शक्तिहीन ही बना दिया था।
शकुंतला तब तक खलीफा का पैर पकड़े रही जब तक कि सब वहाँ न पहुँच गए। गिरोह के अन्य सदस्य भाग गए थे। पुलिस भी आ गई थी। खलीफा के पास सात अन्य बम भी प्राप्त हुए। साक्षात मौत से लड़ने की शक्ति का परिचय दिया था इस समय शकुंतला ने।
अठारह वर्षीया इस नवयुवती का यह अपराजेय साहस निश्चय ही प्रशंसा का प्रकरण है।
यह एक नमूना है उन युवतियों के लिए जो अपने आप को निर्बल, अशक्त तथा दीनहीन समझती हैं। यदि सोया मनोबल जगा लिया जाए तो कम से कम अपनी सुरक्षा करने की सामर्थ्य तो अधिकांश नारियों में होती ही है। अपनी शक्ति तथा साहस का समुचित उपयोग प्रत्येक अनैतिकता सामना करने में करना ही चाहिए। ग्यारह वर्षीय बालिका का प्रशंसनीय कार्य। प्राचीन काल में देश की राजधानी उस समस्त भूमि की सभ्यता, संस्कृति तथा कला कौशल का केंद्र मानी जाती थी। किंतु आज की स्थिति कुछ दूसरी ही है। राजधानी में ही चोरी, ठगी, जालसाजी तथा धोखाधड़ी का व्यापार निर्भीकता के साथ चलता है। उक्त घटना भी ऐसा ही प्रसंग है। नई दिल्ली में ही भोगल के एक पार्क में से खेलते हुए तीन बच्चों का अपहरण करके एक साधु वेशधारी व्यक्ति ले जा रहा था। किंतु कहते हैं, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। स्कूल से आते हुए एक ग्यारह वर्षीय छात्रा ने देखा कि साधु की बगल में कई झोले अजीब सी आकृति के लटके हैं। पास पास चलने पर उसे बच्चे के रोने जैसा घुटा घुटा स्वर भी सुनाई दिया। अब उसने गौर से उन झोलों को देखा तो बच्चे का एक हाथ दिखाई दिया, जो झोले में से थोड़ा सा बाहर निकल रहा था। कोई सामान्य स्तर की बुद्धि वाली बालिका होती तो स्वयं जान बचाकर भाग खड़ी होती, पर इस बालिका ने, जिसका नाम जोगिंदर कौर तथा स्वीटी है, सोचा कि इस बदमाश को अवश्य ही दंड मिलना चाहिए तथा बेचारे मौत के द्वार पर खड़े बच्चों की रक्षा की जानी चाहिए।
वह तुरंत ही ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी, जिससे एकदम कई आदमी एकत्रित हो गए और भागते हुए वह साधु एक रेहड़े वाले।
द्वारा पकड़ लिया गया। अब स्वीटी ने देखा कि वह व्यक्ति भाग नहीं सकता तो फौरन स्वयं पुलिस को बुला लाई। इतनी सी आयु में इतनी तीव्र बुद्धि का होना निसंदेह प्रशंसा का विषय है।
पुलिस ने उक्त बाबा जी के झोलों से तीन सिसकते बच्चे निकाले, जो क्रमशः दो, पाँच तथा तीन वर्ष के थे। पुलिस ने जब उनका बयान लिया तो वह हिंदी में न बोलते हुए बर्मी में बोला। तब किसी दुभाषिए द्वारा उनका बयान समझा जा सका। उल्लेखनीय है कि पकड़ी गई लड़की ने बताया कि उसने उस लड़की से हिंदी में कहा था कि तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें मिठाई खिलाऊँगा। शिशुओं का अपहरण करके उनसे नाना प्रकार के कुकृत्य करवाने वाले ये नर पिशाच निश्चय ही समाज के लिए उतने ही हानिकारक हैं जितना कोई भी विषैला जंतु। उक्त साधु बाबा ने बताया कि वह बर्मा का रहने वाला है तथा आजकल दिल्ली में ही किसी बौद्ध विहार में रहता है। धार्मिक मठ जो जन जागरण तथा आध्यात्मिक चेतना के गढ़ होना चाहिए, वहाँ ऐसे अनाचारियों के आश्रय स्थल बने हुए हैं। यह देखकर तथा सुनकर आश्चर्य कम तथा दुख अधिक होता है। जिनके वे बच्चे थे, उनकी असीम संतोष तथा प्रसन्नता प्रदान करने वाली उस बालिका को
पुलिस विभाग द्वारा सौ रुपए का पुरस्कार दिया गया। पर यह तो मात्र समझावा या प्रोत्साहन है।
अनैतिकता के प्रति उसका यह अद्भुत साहस निश्चय ही प्रशंसा तथा अनुकरण की वस्तु है। ग्राम सुरक्षा के लिए सम्मिलित शौर्य। डाकुओं का आतंक शहरी क्षेत्र की अपेक्षा ग्रामीण क्षेत्र में अधिक रहता है। उसका कारण गाँव में पुलिस व्यवस्था कम होने के अतिरिक्त ग्रामीणों में संबद्ध प्रयास करने की भावना तथा क्षमता का अभाव भी है। डाकुओं से ग्रामीणों की संख्या तो अधिक होती ही है, अधिकांश गाँवों में हथियारों की भी कमी नहीं होती। कमी होती है तो केवल नैतिक साहस एवं सामूहिक रूप से योजनाबद्ध प्रयास की। जहाँ उक्त गुणों का विकास संभव हो सका, वहाँ सामान्य साधनों से भी डाकुओं के आक्रमण निरस्त किए जा सकने के समाचार मिलते हैं।
पिलखुआ के निकट ग्राम सिवाया में ग्रामीणों ने न केवल डाकुओं को भगा दिया, बल्कि एक सशस्त्र डाकू को।
जीवित पकड़ भी लिया। डाकू की बंदूक सहित जीवित पकड़ लेना पुलिस के लिए भी गौरव की बात मानी जाती है।
ग्रामवासियों ने उक्त कार्य से सिद्ध कर दिया कि गाँव की रक्षा व्यवस्था में स्थानीय संगठन भी कम नहीं है। डाकुओं के सशस्त्र गिरोह ने एक ग्रामीण के यहाँ छापा मारा। गाँव वालों को जैसे ही सूचना मिली एक एक करके चुने हुए व्यक्ति एकत्र हो गए। लाइसेंस वाले अपनी बंदूकें, अन्य व्यक्ति लाठी भालों आदि से लैस हो गए। स्थिति देखकर, समझकर टोलियाँ बना ली गईं। सधे हुए व्यक्तियों के निर्देश पर डाकुओं पर घेरा डाला गया। डाकू अपनी कार्यवाही में लगे थे। अचानक गाँव वालों की सरगर्मी की सूचना उन्हें मिली। जब तक वह अपनी योजना बनाए, गाँव वाले आधम के लाइसेंस वाले गोली चलाने लगे। पिछवाड़े से चढ़कर गाँव वाले अंदर घिरे परिवार तक भी पहुँच गए। डाकुओं को भगाने के अलावा और सूझता भी क्या। जिस ओर उन्हें ग्रामवासियों की हलचल कम दिखी, उसी ओर से वह भाग निकले। किंतु भागते हुए डाकुओं को अपनी भूल जल्द ही दिखाई गई। गाँव वालों की चाल में वे फंस गए। एक ओर जानबूझकर सन्नाटा रखा गया ताकि डाकू उसी ओर से भागें। चाल सही बैठी। भागते हुए डाकुओं पर अच्छी मार पड़ी।
उसी सिलसिले में एक डाकू पकड़ने में भी सफलता मिल गई। बाद में
वह डाकू पुलिस के हवाले कर दिया गया। वह डाकू ग्राम क्योता का निकला। सिवाया वालों की इस सफलता से आसपास के क्षेत्र में उत्साह फैल गया। इसी प्रकार का एक समाचार इटावा जिले नगला प्यारा का भी है। वहाँ एक जाटव परिवार के यहाँ डाकू घुसे। परिवार में पर्याप्त सदस्य थे। सभी ने तुरंत तलवार, लाठी, वर्चे आदि हाथों में लेकर व्यूह रचना कर ली। हर महत्वपूर्ण मोड़ पर एक घर के सदस्य छिप गए।
डाकू अपनी व्यवस्था बनाते हुए अंदर घुसे, किंतु अंदर की व्यवस्था उनसे अधिक अच्छी होने का उन्हें पता नहीं था। पहले ही सपाटे में एक डाकू बचाव करते हुए भी अपने हाथ की उंगलियाँ खो बैठा। जिस दशा से भी उन्होंने प्रयास किया, उन्हें पूरा पूरा संघर्ष करना पड़ा।
उधर गाँव वालों को भी सूचना मिल गई। नात की बात में लोग दौड़ पड़े घटनास्थल की ओर। बाहर सुरक्षा पर तैनात डाकुओं ने गाँव वालों की सरगर्मी देखी तो खतरे का संकेत किया। डाकू हताश होकर भाग खड़े हुए। कुछ ले जा सकना तो दूर, एक साथी की उंगलियाँ गंवाने के अतिरिक्त कई और भी घायल हो गए। वास्तव में यदि जनता सतर्क एवं संगठित रहे तो ऐसे छुटपुट बदमाशों के लिए तो पुलिस की सहायता के बिना भी वे समर्थ हो सकते हैं। आपसी झगड़ों में लगने वाला साहस सामूहिक रक्षा में लगे तो किसी भी डाकू गिरोह से अधिक समर्थ टोली हर गाँव में तैयार हो जाए।